Dear student, we have to discuss about role of ECE in establishing a sustainable society. हम फ्यूचर में सस्टेनेबल सोसाइटी का एक कंसेप्ट लेके चल रहे हैं, उसके अंदर हम ECE का रोल देखना चाह रहे हैं कि early childhood education के अंदर क्या रोल है सस्टेनेबल सोसाइटी का। मैं उसके एक आपको एग्जांपल देना चाहूँगा। बुनियादी तौर पे ECE वो लेवल है जहाँ पे हम किसी भी चीज़ का एक सीड जो है वो हम बच्चे के दिमाग में रख देते हैं, जो आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करता है और ग्रो करते करते जो है ना वो एक तनावर दरख्त बन जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि ECE वो लेवल है जहाँ पे बच्चे के अंदर क्यूरियोसिटी भी होती है, बच्चा सीखना भी चाहता है, बच्चा पूछता भी है। इस लेवल पर हमने वो जो उसका first year of knowledge gaining year है, इसके अंदर हमने जो जो उसकी पर्सनैलिटी के अंदर हम चीज़ें डेवलप करना चाहते हैं वो बेसिस अगर यहाँ से हम शुरू कर दें, यानी यहाँ पर हम उसे वैल्यूज़ के ऊपर बताना शुरू कर दें, उसको standard of good and bad समझाना शुरू कर दें और यहाँ पे उसको बताएं कि ये अच्छी चीज़ है, ये बुरी चीज़ है। उसकी एक एग्जांपल है भी, अगर हम कोई बच्चा जेंडर वाइज या रिलीजन वाइज किसी बायसनेस का मुजाहरा करता है तो हमें ये बच्चे को समझाने की ज़रूरत है कि because of the gender, because of the religion, because of the ethnics हमें किसी के साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं करना चाहिए। अगर आज उसको डिस्क्रिमिनेशन की अंडरस्टैंडिंग हो गई और उसको ये फील होना शुरू हो गया तो इसका मतलब है कि उसके जो एटीट्यूड्स हैं वो उसी तरह से डेवलप होना शुरू हो जाएंगे और ये एटीट्यूड जो है डायरेक्ट रिलेट करते हैं आपके थॉट के साथ। अगर आपको ये बात समझ आ गई कि भाई जेंडर बाय डिफ़ॉल्ट है, आपका कल्चर बाय डिफ़ॉल्ट है, आपका रिलीजन बाय डिफ़ॉल्ट है, तो जो चीज़ें बाय डिफ़ॉल्ट हैं जिसमें मेरा कंट्रोल नहीं है, जिसमें किसी भी ह्यूमन बीइंग का कोई कंट्रोल नहीं है, तो उसके ऊपर हमें किसी भी तरह डिस्क्रिमिनेशन नहीं करनी चाहिए। अगर इस लेवल पर उसको ये बात समझ आ गई और उसके थॉट्स डेवलप हो गए तो उसी अंदाज में उसकी फीलिंग्स डेवलप होंगी, उसका एटीट्यूड डेवलप होगा, उसी को सामने रखते हुए वो बिहेवियर आएगा, एक्शन आएगा और कंटिन्यूटी इन द एक्शन जो होगा वो उसकी हैबिट बन जाएगा।
बच्चे जो हैं वो बहुत सेंसिटिव होते हैं और उसके बाद छोटे लेवल पे, इसी लेवल पर वो हर चीज़ में ना सिर्फ इंटरेस्ट लेते हैं बल्कि थोड़े से क्यूरियस भी होते हैं। हमें इस लेवल पर उनकी क्यूरियोसिटी से और उनके इंटरेस्ट से फ़ायदा उठाते हुए अगर बच्चों को हम नेचर के बारे में, अगर हम बच्चों को डिस्क्रिमिनेशन के बारे में, इन चीज़ों के बारे में, इन्वायरमेंट के बारे में, सोशल इन्वायरमेंट के बारे में अगर हम उनको बताना शुरू कर देंगे और उनको ये ट्रेनिंग देंगे कि आपने इसको इस तरह नहीं करना, उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि अगर हम बच्चे को ये समझाना समझाना शुरू कर दें और समझा लें कि पानी ज़ाया करना बुरी बात है, तो आपको पता है ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का एक है, एक टारगेट है, एक गोल है कि हमने फ्यूचर के लिए अपने पानी को सेव करना है। अगर बच्चा उसको अंडरस्टैंड कर जाए और अंडरस्टैंड करने के बाद उसका ये बिहेवियर डेवलप हो जाए कि वो पानी को वेस्ट ना करे और ये वो ECE के लेवल से वो ये करना शुरू कर दे, तो इसका मतलब है कि फ्यूचर के अंदर जिस वक्त यही बच्चा परवान चढ़ेगा, यंग लर्नर बनेगा, सोसाइटी, सस्टेनेबल सोसाइटी का मेंबर बनेगा, तो लाशऊरी तौर पे उसके अंदर ये मौजूद है कि उसने पानी को वेस्ट नहीं करना। अब इसी तरीके से हम बहुत सी और बात करते हैं, हम एनवायरनमेंट की बात करते हैं, हम प्लांट्स की बात करते हैं, हम सीड्स की बात करते हैं, वाटर की, विंड की। अब ये वो तमाम चीज़ें हैं जो टीचर्स ने बच्चों के अंदर इस लेवल पर, इसी लेवल पर जब इनकलकेट कर देना है, जब उनको उसने बता देना है, जब उनके बिहेवियर का हिस्सा बन जाएगा, तो वो इतने हैबिचुअल हो जाएंगे कि वो जब सस्टेनेबल सोसाइटी का मेंबर बनेंगे तो उस वक्त हमें ये कहने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी कि आपने ये करना है और ये नहीं करना। वो चाहे इन्वायरमेंट से रिलेटेड हो, वो चाहे सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, जस्टिस हो, सिटीजनशिप हो, इन तमाम के तमाम के अंदर जो है वो बुनियादी तौर पर उसके लाशऊर में वो तमाम चीज़ें इतनी डेवलप हो जाएंगी कि वो जब सोसाइटी का हिस्सा बनेगा, सस्टेनेबल सोसाइटी बनेगी, तो वो लाशऊरी तौर पर उन तमाम चीज़ों को वैसे ही एक्ट करता रहेगा।